हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज हम करेंगे अपना लेक्चर नंबर 2 क्लास 8 के चैप्टर नंबर 1 Rational Numbers का। इस लेक्चर के अंदर हम Exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 5 तक के questions को डिस्कस करेंगे और उन्हें सीखेंगे। आई होप आपने मेरी पहले की वीडियो देख ली होगी इस चैप्टर की। अगर नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक होगा, तो आप वहां से पहले की वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 करते हैं, यूजिंग एप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज फाइंड। तो यहाँ पर हमें दो पार्ट्स दे रखे हैं और इनमें हमें प्रॉपर्टीज़ का यूज़ कर कर इनको सॉल्व करना है। ठीक है, तो सबसे पहले करते हैं फर्स्ट पार्ट। इनको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें टर्म्स को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर माइनस टू अपॉन में थ्री मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में फाइव, ये दोनों Rational Numbers एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो रहे हैं। ठीक है, मल्टीप्लाई होने के बाद ये एक ही नंबर बन जाएगा, इसी वजह से ये हमारी एक टर्म कहलाएगी। ठीक है, जैसे कि मैं आपको दो नंबर्स देता हूँ, 2 और 3, इन दोनों की अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो 6 आएगा, 2 3 ज़ा 6। तो जब भी आप दो नंबर्स की मल्टीप्लाई करोगे आपका आंसर तो एक ही नंबर में आएगा। इसी तरीके से इन दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद एक ही नंबर बन जाएगा और ये हमारी सिर्फ एक ही टर्म कहलाएगी। ठीक है, उसके बाद आता है 5 अपॉन में 2। ठीक है, ये एक हमारी टर्म हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि इसके साथ कोई मल्टीप्लाई में नंबर नहीं है। उसके बाद है माइनस थ्री अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई वन अपॉन में सिक्स। ठीक है, ये दोनों भी एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो ये भी हमारी एक टर्म कहलाएगी। ठीक है, अब हमें पता चल गया कि इसके अंदर कितनी टर्म्स हैं। अब हमें इसको सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए हम इसके अंदर कोई कॉमन चीज़ ढूंढेंगे। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर थ्री अपॉन में फाइव इस टर्म में भी है और थ्री अपॉन में फाइव इस टर्म में भी है। ठीक है, तो मैं थ्री अपॉन में फाइव को कॉमन लेकर इसको सॉल्व कर सकता हूँ। ठीक है, लेकिन मैं कॉमन लेने से पहले इसको एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करूँगा। ठीक है, मैं क्या करूँगा कि इस टर्म को पहले लिख दूंगा और इस टर्म को बाद में लिख दूंगा। जैसे कि मैं इसको अगर मैं फाइव अपॉन में टू को ए मानता हूँ, ये मेरी ए टर्म हो गई और ये वाली टर्म हो गई मेरी बी। ठीक है, इनके बीच कौन सा साइन है? माइनस का साइन है। ठीक है, तो मैं ए माइनस बी को इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, माइनस बी प्लस का ए। ठीक है, साइन देखो सेम है, यहाँ पर बी माइनस का था, यहाँ पर भी बी माइनस का है, यहाँ पर ए प्लस का है, यहाँ पर भी ए प्लस का है। तो चाहे मैं इस तरीके से सॉल्व करूँ या इस तरीके से सॉल्व करूँ, आंसर तो मेरा सेम ही आएगा, ठीक है ना। तो ये प्रॉपर्टी हो गई मेरी कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। मैं कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की मदद से इस टर्म को पहले लिख दूंगा और इस टर्म को बाद में लिखूंगा। माइनस टू अपॉन में थ्री मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में फाइव, ये मेरी एक टर्म हो गई। उसके बाद मैं इस टर्म को पहले लिखूंगा, यहाँ पर माइनस का साइन पहले आएगा, ठीक है ना। माइनस का थ्री अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई वन अपॉन में सिक्स, ठीक है, ये टर्म हो गई। उसके बाद आएगा मेरा प्लस का फाइव अपॉन में टू, ठीक है। यहाँ पर मैंने कौन सी प्रॉपर्टी लगाई, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है ना। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की मदद से आप टर्म्स को इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इस थ्री अपॉन में फाइव को कॉमन लूँगा, ठीक है। कॉमन किसकी मदद से लूँगा, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी की मदद से। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है, A multiply B minus C हो, ठीक है। यहाँ पे माइनस का साइन भी हो सकता है, प्लस का साइन भी हो सकता है। सब्ट्रैक्शन में भी ये प्रॉपर्टी लगती है, एडिशन में भी ये प्रॉपर्टी लगती है, ठीक है। अगर इस तरीके से हो तो ए की मल्टीप्लाई बी से होगी और फिर ए की मल्टीप्लाई सी से होगी, ठीक है ना। और अगर यहाँ पर माइनस का साइन है तो यहाँ पर माइनस आएगा, अगर यहाँ पर प्लस का साइन है तो यहाँ पर प्लस आएगा। अगर आप इनको ध्यान से देखो तो यही हो रहा है, ठीक है ना। थ्री अपॉन में फाइव यहाँ पर ए की तरह काम कर रहा है, ठीक है। ए की मल्टीप्लाई यहाँ पर इस टर्म के साथ हो रही है, इसको आप बी मान लो अगर, तो ए की मल्टीप्लाई यहाँ पर बी के साथ हो रही है, और फिर यहाँ पर देखो इस ए की मल्टीप्लाई सी के साथ हो रही है, ठीक है। इसको अगर आप सी मान लो, ठीक है। ए की मल्टीप्लाई बी के साथ हो रही है और ए की मल्टीप्लाई सी के साथ हो रही है, ठीक है ना। तो ये चीज़ हो रही है यहाँ पर, इसको मैं इस तरीके से बना सकता हूँ, यानी कि ए को कॉमन ले सकता हूँ। तो यहाँ पर भी मैं वही करूँगा, थ्री अपॉन में फाइव को कॉमन ले लूँगा, ठीक है। थ्री अपॉन में फाइव को कॉमन ले लिया, उसके बाद यहाँ पर क्या बचेगा, माइनस टू अपॉन में थ्री माइनस टू अपॉन में थ्री। यहाँ पर देखो मैंने थ्री अपॉन में फाइव तो बाहर ले लिया, यहाँ पर लेकिन माइनस का साइन है। थ्री अपॉन में फाइव अगर बाहर चला गया तो ये माइनस का साइन किसके साथ लग जाएगा, वन अपॉन में सिक्स के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा वन अपॉन में सिक्स, ओके। उसके बाद यहाँ पे प्लस का फाइव अपॉन में टू, ओके। यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी यूज करी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, याद रहेगा आपको। अब आप इसको सॉल्व कर लो। थ्री अपॉन में फाइव, इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लेंगे थ्री और सिक्स, ठीक है। सबसे पहले इसको टू से डिवाइड करो, थ्री तो टू से डिवाइड होगा नहीं, टू थ्री ज़ा सिक्स, उसके बाद थ्री से डिवाइड करो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, तो आपका एलसीएम क्या आया, टू मल्टीप्लाई थ्री यानी कि सिक्स आया। सिक्स को थ्री से डिवाइड करो, टू आएगा, ठीक है ना, थ्री टू ज़ा सिक्स होता है। अब इस टू को मल्टीप्लाई कर दो इस टू से, तो टू टू ज़ा फोर आ जाएगा, ठीक है। ये बात आपको पता है कि नीचे वाले नंबर से करते हैं डिवाइड, ऊपर वाले नंबर से करते हैं मल्टीप्लाई, ठीक है। तो सिक्स को थ्री से डिवाइड करोगे तो टू आएगा, जो आया उसको ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो टू टू जा माइनस फोर आ गया। इसी तरीके से इस सिक्स को इस सिक्स से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, वन आएगा। फिर वन को मल्टीप्लाई कर दोगे इस ऊपर वाले नंबर से, और ऊपर है वन तो वन की मल्टीप्लाई वन से होगी, वन ही आ जाएगा, ठीक है ना। अब थ्री अपॉन में फाइव, यहाँ पर इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, minus four minus one minus five हो जाएगा, नीचे क्या बचेगा, सिक्स, ठीक है। ये क्या है आपस में मल्टीप्लाई, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्लस का फाइव अपॉन में टू, ओके। अब देखो फाइव से ये फाइव कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, क्या बचा यहाँ पे, वन अपॉन में टू, यहाँ पर बचा वन, यहाँ पर बचा टू, और यहाँ पे ये माइनस का साइन है तो ये आया माइनस वन अपॉन में टू प्लस का फाइव अपॉन में टू। अब इसको जोड़ दो, डिनोमिनेटर सेम है तो टू आ जाएगा, माइनस का वन है प्लस का फाइव है, माइनस प्लस माइनस होता है, फाइव में से वन जाएगा फोर बचेगा, ठीक है। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, कितना आंसर आया, टू।
ओके, तो फर्स्ट पार्ट का आंसर आएगा टू। अब करते हैं सेकंड पार्ट। टू अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई माइनस थ्री अपॉन में सेवन, ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, एक टर्म हो गई है। माइनस वन अपॉन में सिक्स मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में टू, ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, एक टर्म हो गई ये। वन अपॉन में फोर्टीन मल्टीप्लाई टू अपॉन में फाइव, ये एक टर्म हो गई। ठीक है, तो टर्म्स को आइडेंटिफाई करने के बाद आप क्या करोगे, एक कॉमन नंबर ढूंढोगे। जैसे कि इस टर्म में टू अपॉन में फाइव आ रहा है और इस टर्म में भी टू अपॉन में फाइव आ रहा है, तो हमें कॉमन नंबर मिल गया, तो हम इसको भी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी की मदद से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो देखो कैसे करूँगा मैं इसको। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाने से पहले इसको एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज कर लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं इस टर्म को लिखता हूँ, टू अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई माइनस का थ्री अपॉन में सेवन। ठीक है, उसके बाद मैं इस टर्म को लिखूंगा क्योंकि इस टर्म में टू अपॉन में फाइव है, ये टर्म प्लस की है तो यहाँ पे प्लस का साइन, वन अपॉन में फोर्टीन मल्टीप्लाई टू अपॉन में फाइव। उसके बाद ये वाली टर्म लिखूंगा, माइनस वन अपॉन में सिक्स मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में टू। ठीक है, यहाँ पर मैंने कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करी, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ठीक है ना, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी टू अपॉन में फाइव आ रहा है, यहाँ पर भी टू अपॉन में फाइव आ रहा है, इसको हम कॉमन ले लेंगे। तो ये टू अपॉन में फाइव मैंने यहाँ पर कॉमन ले लिया। ठीक है, यहाँ पर क्या बचेगा, माइनस का थ्री अपॉन में सेवन। यहाँ पर क्या बचेगा, प्लस का वन अपॉन में फोर्टीन। ठीक है ना, टू अपॉन में फाइव तो बाहर निकल गया, यहाँ पर बचा माइनस थ्री अपॉन में सेवन, यहाँ पर बचा प्लस का वन अपॉन में फोर्टीन। ओके, इस टर्म को ऐसे के ऐसे ही लिख लो, माइनस वन अपॉन में सिक्स मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में टू। ओके, उसके बाद यहाँ पर ले लो आप एलसीएम डिनोमिनेटर्स का, सेवन का और फोर्टीन का। सबसे पहले टू से डिवाइड करो, सेवन तो जाएगा नहीं टू से, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, उसके बाद ये सेवन से डिवाइड होगा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन। ठीक है, तो टू मल्टीप्लाई सेवन यानी कि फोर्टीन आ गया।
ओके, नीचे वाले नंबर से डिवाइड करते हैं, तो 14 को 7 से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, 2 आएगा। ठीक है, फिर क्या करोगे, ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई, तो 2 की मल्टीप्लाई 3 से करोगे, 2 थ्री ज़ा सिक्स, प्लस का साइन, 14 को 14 से डिवाइड करोगे 1 आएगा, 1 की मल्टीप्लाई 1 से करोगे 1 ही आ जाएगा। ठीक है, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से करो, 1 की 3 से करोगे 3 आ जाएगा, डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर से होती है, 6 की मल्टीप्लाई 2 से करोगे 6 टू ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करी थी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ठीक है ना, प्रॉपर्टी 2 अपॉन में 5 माइनस का 6 प्लस का 1, माइनस प्लस माइनस होता है। ठीक है, 6 में से 1 माइनस होगा, 5 बचेगा। ओके, साइन यहाँ पर माइनस का आ जाएगा। ठीक है, हमेशा बड़े नंबर का साइन आता है, यहाँ पर बड़ा नंबर था 6 तो इसका साइन यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, इधर आ जाएगा माइनस थ्री अपॉन में ट्वेल्व। ओके, ये दोनों नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई हैं, तो अब आप इसको कट कर सकते हो। फाइव वन ज़ा फाइव होता है और टू सेवन ज़ा फोर्टीन होता है। ठीक है, ये पूरा कट हो गया। यहाँ पर क्या बचा, माइनस का वन अपॉन में सेवन, यहाँ पर क्या है, माइनस का थ्री अपॉन में ट्वेल्व। अब इसको सॉल्व कर लो, सेवन और ट्वेल्व का एलसीएम लो सबसे पहले, टू से डिवाइड करो, सेवन तो डिवाइड होगा नहीं, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, अब फिर से ये टू से डिवाइड हो जाएगा, सेवन तो डिवाइड होगा नहीं, टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा। उसके बाद थ्री से डिवाइड करो, सेवन ऐसे का ऐसे ही, थ्री वन ज़ा थ्री, उसके बाद अब ये सेवन से डिवाइड हो जाएगा, सेवन वन ज़ा सेवन। ठीक है, तो एलसीएम क्या आया, two multiply two multiply three multiply seven, यानी कि टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर। ठीक है, तो एलसीएम आया हमारा एटी फोर। ठीक है, नीचे वाले नंबर से डिवाइड करो, 84 को 7 से डिवाइड करो, 84 को 7 से डिवाइड करोगे 12 आ जाएगा। ठीक है, और फिर इस 12 को मल्टीप्लाई कर दो 1 से, तो 12 वन ज़ा ट्वेल्व, माइनस का साइन यहाँ पर आ जाएगा, माइनस का 1 था तो ये माइनस का 12 हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद 84 को 12 से डिवाइड करो, 7 आ जाएगा। ठीक है, फिर इस 7 को 3 से मल्टीप्लाई कर दो, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। ठीक है, माइनस का ट्वेल्व माइनस का ट्वेंटी वन, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस। ट्वेल्व और ट्वेंटी वन को ऐड करोगे क्या आ जाएगा, थर्टी थ्री, ठीक है, और साइन किसका आएगा, माइनस का आएगा, नीचे क्या आ जाएगा, एटी फोर। अब ये नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा, थ्री इलेवन ज़ा थर्टी थ्री होता है, एटी फोर को थ्री से डिवाइड करो, थ्री टू ज़ा सिक्स होता है, फिर टू आगे कैरी जाएगा, ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर होता है। कितना आ गया ये, इलेवन अपॉन में ट्वेंटी एट, यहाँ पे माइनस का साइन है तो आंसर आ गया आपका माइनस इलेवन अपॉन में ट्वेंटी एट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू करते हैं, write the additive inverse of each of the following. तो यहाँ पर हमें इन सब के एडिटिव इनवर्स लिखने हैं। एडिटिव इनवर्स को हमने इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में पढ़ा था। एडिटिव इनवर्स कैसे निकालते थे, बस नंबर का साइन चेंज कर देते थे। जैसे कि हमारे पास है एक नंबर ए अपॉन में बी, ठीक है, मुझे इसका एडिटिव इनवर्स निकालना है, तो मैं क्या करूँगा, बस इसका साइन चेंज कर दूंगा। यहाँ पर ये प्लस में दे रखा है तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, माइनस का ए अपॉन में बी, ठीक है। बस मुझे क्या करना है, साइन चेंज कर देना है। मान लो मेरे पास नंबर है माइनस का ए अपॉन में बी, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, प्लस का ए अपॉन में बी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ओके, यहाँ पर आपको ये चीज़ इंश्योर करनी है, नंबर और उसका एडिटिव इनवर्स, ठीक है, इन दोनों का सम जो है हमेशा ज़ीरो के इक्वल आना चाहिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखो ये ए अपॉन में बी है, इसका एडिटिव इनवर्स क्या है, माइनस ए अपॉन में बी, इन दोनों को ऐड करने पर जीरो आना चाहिए और जीरो आएगा भी। देखो ये ब्रैकेट ओपन होगा तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, फिर ए अपॉन में बी में से ए अपॉन में बी माइनस हो जाएगा तो जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब भी आप एक नंबर और उसके एडिटिव इनवर्स को जोड़ोगे तो आपका आंसर हमेशा जीरो के इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम इन नंबर्स का एडिटिव इनवर्स निकालते हैं। सबसे पहले फर्स्ट का निकालते हैं। यहाँ पर है टू अपॉन में एट, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, माइनस का टू अपॉन में एट। यहाँ पर ये प्लस में है तो एडिटिव इनवर्स माइनस में हो जाएगा। उसके बाद आता है सेकंड, माइनस का फाइव अपॉन में नाइन, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, फाइव अपॉन में नाइन, ठीक है, साइन चेंज हो जाएगा। उसके बाद आता है थर्ड, माइनस सिक्स अपॉन में माइनस फाइव, ठीक है। तो देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले ये वाला माइनस और ये वाला माइनस कट हो जाएगा, ठीक है, माइनस माइनस कट हो जाता है। अब ये माइनस सिक्स अपॉन में माइनस फाइव क्या बन गया, सिक्स अपॉन में फाइव बन गया, ठीक है। और इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस का सिक्स अपॉन में फाइव, ठीक है ना। तो इसका एडिटिव इनवर्स हुआ माइनस का सिक्स अपॉन में फाइव। अब देखो फोर्थ पार्ट, यहाँ पर है टू अपॉन में माइनस नाइन, ठीक है, नेगेटिव है तो साइन चेंज हो जाएगा और ये हो जाएगा टू अपॉन में नाइन। तो एडिटिव इनवर्स आया पॉजिटिव में। उसके बाद फिफ्थ वाला पार्ट है नाइनटीन अपॉन में माइनस सिक्स, ये भी नेगेटिव है तो एडिटिव इनवर्स में ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये आएगा नाइनटीन अपॉन में सिक्स, ठीक है। तो ये थे एडिटिव इनवर्स इन नंबर्स के। अब करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं, verify that minus minus x equal to x, ठीक है। तो यहाँ पर हमें इस इक्वेशन को वेरीफाई करना है और x की वैल्यूज़ हमें दे रखी हैं। तो देखो कैसे करेंगे, सबसे पहले करते हैं फर्स्ट पार्ट, ठीक है। इस इक्वेशन को हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। एक पार्ट होगा लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, जिसके अंदर ये वाला पार्ट आएगा, और एक पार्ट होगा राइट हैंड साइड जिसके अंदर ये वाला पार्ट आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करते हैं, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड में क्या आएगा, माइनस माइनस एक्स, ठीक है। एक्स की वैल्यू आपको दे रखी है इलेवन अपॉन में फिफ्टीन, पुट कर देंगे यहाँ पर माइनस माइनस इलेवन अपॉन में fifteen, okay. Minus minus plus होता है, ठीक है, ये बात आपको पता है। क्या आ गया यहाँ पर, इलेवन अपॉन में फिफ्टीन। उसके बाद हम करेंगे right hand side solve. Right hand side में सिर्फ x है, ठीक है, और x की वैल्यू पुट करेंगे तो इलेवन अपॉन में फिफ्टीन आ जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल है, ठीक है, तो ये इक्वेशन वेरीफाई हो गई क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम सेकंड पार्ट करते हैं इसी तरीके से। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, माइनस माइनस एक्स, ठीक है। यहाँ पर आप x की जगह माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन पुट करोगे। कैसे पुट करोगे, देखो माइनस, ठीक है, उसके बाद ये वाला माइनस लगाओगे, ठीक है, और x की अंदर ये वैल्यू पुट करोगे, क्योंकि ये भी माइनस में है तो यहाँ पर आपको एक और ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, ठीक है, इस तरीके से होगा ये। X की जगह पर हमने माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन पुट कर दिया। अब देखो ये वाला ब्रैकेट ओपन होगा, ये वाला ब्रैकेट ओपन हुआ तो माइनस माइनस प्लस होता है, तो ये हो जाएगा थर्टीन अपॉन में सेवनटीन, ठीक है, प्लस का हो जाएगा। उसके बाद ये वाला ब्रैकेट ओपन करेंगे, ये माइनस फिर इसके साथ लग जाएगा, तो ये हो जाएगा फिर से माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। तो लेफ्ट हैंड साइड हमारा आया माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। राइट हैंड साइड देखते हैं, राइट हैंड साइड में सिर्फ x है, ठीक है, वैल्यू पुट कर दो x की, जो कि है माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। ओके, तो आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल आ रहे हैं। इसका मतलब जो इक्वेशन है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल आ गए। ठीक है, तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल था ये क्वेश्चन। अब करते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं, find the multiplicative inverse of the following. ठीक है, तो यहाँ पर हमें इन सबके मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स निकालने हैं। मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स को हमने इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में सीखा था। कैसे निकालते हैं मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स? सिंपल नंबर का रेसिप्रोकल कर देते हैं। जैसे कि मुझे a अपॉन में b ये एक नंबर दे रखा है और मुझे इसका मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स निकालना है, तो मैं कैसे निकालूंगा? सिंपल इसका रेसिप्रोकल कर दूंगा। ठीक है, रेसिप्रोकल यानी कि उल्टा कर दूंगा। ये a अपॉन में b है तो रेसिप्रोकल हो जाएगा मेरा b अपॉन में a। ठीक है, तो a अपॉन में b का मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स होगा b अपॉन में a। ठीक है, इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि नंबर और उसके मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स, इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो वन के इक्वल आना चाहिए। जैसे कि मैं इन दोनों का प्रोडक्ट करता हूँ, प्रोडक्ट यानी कि मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करता हूँ तो जो मेरा आंसर है वो वन के इक्वल आना चाहिए और वन आएगा भी। देखो ये b से ये b कट हो जाएगा, ये a से ये a कट हो जाएगा। ठीक है, क्या बचेगा यहाँ पे? यहाँ पर भी वन बचेगा, यहाँ पर भी वन बचेगा, वन की मल्टीप्लाई वन से होगी, वन आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपको मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स के बारे में याद रखना है। अब हम निकालते हैं इन नंबर्स का मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स। सबसे पहले निकालते हैं माइनस थर्टीन का मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स।
माइनस थर्टीन के नीचे कुछ भी नहीं है तो आप यहाँ पर वन लगा सकते हो, ठीक है। मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स क्या होगा इसका, बस आपको यहाँ पर रेसिप्रोकल करना है। रेसिप्रोकल होने पर ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन में माइनस थर्टीन, ठीक है। उसके बाद माइनस थर्टीन अपॉन में नाइनटीन, इसका मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स निकालना है तो क्या करेंगे, बस रेसिप्रोकल कर देंगे। नाइनटीन अपॉन में माइनस थर्टीन, ये आपका मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स हो जाएगा। उसके बाद है वन अपॉन में फाइव, ठीक है। मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स क्या होगा, बस आपको रेसिप्रोकल करना है, क्या हो जाएगा ये फाइव अपॉन में वन यानी कि फाइव, ओके। उसके बाद है माइनस फाइव अपॉन में एट मल्टीप्लाई माइनस थ्री अपॉन में सेवन, इसका मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स निकालना है। मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स निकालने से पहले हमें इसको सॉल्व करना होगा। न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर से करनी है, डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर से करनी है। माइनस फाइव की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से होगी, फिफ्टीन आ जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, ठीक है। अब आप इसका मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स निकाल लो, क्या होगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा और फिफ्टी सिक्स अपॉन में फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद fifth part minus one multiply minus two upon में फाइव, इसका निकालना है मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स। मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स निकालने से पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो आप यहाँ पर वन लगा सकते हो, ठीक है। मल्टीप्लाई कर दो, माइनस वन की मल्टीप्लाई माइनस टू से होगी, टू आ जाएगा, टू वन ज़ा टू होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव आएगा। उसके बाद मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स क्या होगा इसका, रेसिप्रोकल कर दो, फाइव अपॉन में टू, ये आपका मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स हो गया, ठीक है। उसके बाद सिक्स्थ पार्ट माइनस वन है, ठीक है, इसका निकालना है मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स, नीचे कुछ भी नहीं है तो आप यहाँ पर वन लगा सकते हो, ठीक है। मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स में हमें क्या करना होता है, रेसिप्रोकल करना होता है। रेसिप्रोकल करेंगे इसका तो ये हो जाएगा वन अपॉन में माइनस वन, ठीक है। ये माइनस नीचे लिखो या ऊपर लिखो फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपका क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। तो माइनस वन का मल्टीप्लाइकेटिव इनवर्स माइनस वन ही आ जाएगा, ओके। तो इस तरीके से क्वेश्चन होना था। अब करते हैं अगला क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं। Name the property under multiplication used in each of the following. ठीक है, तो यहाँ पर आपको कुछ पार्ट्स दे रखे हैं और आपको ये बताना है कि इन पार्ट्स में कौन सी प्रॉपर्टी यूज हो रही है अंडर मल्टीप्लिकेशन। आप देख सकते हो इन पार्ट्स के अंदर क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। ठीक है, तो हमें यही बताना है कि अंडर मल्टीप्लिकेशन कौन सी प्रॉपर्टी इनमें यूज हो रही है। ठीक है, तो सबसे पहले फर्स्ट पार्ट करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो माइनस फोर अपॉन में five multiply one equal to one multiply minus four upon में five equal to minus four upon में फाइव। तो इसके अंदर हमें क्या शो हो रहा है कि अगर हम वन को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फोर अपॉन में फाइव से तो हमें वही सेम नंबर मिल जाएगा। ठीक है, ये बात तो आप जानते हो कि वन को आप किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो आपका आंसर वही सेम नंबर आ जाएगा। जैसे कि वन को अगर मैं कोई इंटीजर से करता हूँ लाइक टेन, टेन एक होल नंबर भी है, नेचुरल नंबर भी है, इंटीजर भी है, Rational Numbers भी है। ठीक है ना, अगर मैं वन को टेन से मल्टीप्लाई करूँगा तो टेन ही आ जाएगा। सिमिलरली अगर मैं वन को कोई नेगेटिव इंटीजर से करता हूँ लाइक माइनस थ्री, तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, माइनस थ्री। ठीक है ना, तो वन को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करोगे आप तो आपका आंसर सेम वही नंबर आ जाएगा। तो इसको हम क्या कहते हैं, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। ठीक है, ये आइडेंटिटी हमें क्या बताती है कि वन को आप किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो आपका आंसर वही सेम आ जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, one is the multiplicative identity. Okay, second part देखो, माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन मल्टीप्लाई माइनस टू अपॉन में सेवन। ठीक है, और यहाँ पर देखो माइनस टू अपॉन में सेवन मल्टीप्लाई माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर दोनों नंबर्स बिल्कुल सेम है, बस ऑर्डर चेंज हो गया। पहले यहाँ पर माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन था इस वाले में, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, पहले माइनस टू अपॉन में सेवन है। तो यहाँ पर हमारी कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ठीक है ना, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में होता था ना कि अगर हम ए मल्टीप्लाई बी करें या फिर बी मल्टीप्लाई ए करें, हमारा आंसर सेम ही आता था। ठीक है, तो इसके अंदर लगेगी कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। उसके बाद थर्ड पार्ट है माइनस नाइनटीन अपॉन में twenty nine multiply twenty nine upon में minus nineteen equal to one. तो अगर आप इसको ध्यान से देखो तो ये आपका एक नंबर है माइनस नाइनटीन अपॉन में ट्वेंटी नाइन। अगर आप इसको रेसिप्रोकल कर दोगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी नाइन अपॉन में माइनस नाइनटीन, ठीक है। और फिर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, वन। ये कट जाएगा और ये भी कट जाएगा, यहाँ पर बचेगा वन, यहाँ पर भी बचेगा वन, वन की मल्टीप्लाई वन से होगी, वन आ जाएगा, ठीक है। तो ये किसके अंदर होता था, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में। उसमें मैंने आपको बताया था ना अभी पिछले क्वेश्चन में, ए अपॉन में बी जो हमारा नंबर है, अगर आप उसको रेसिप्रोकल कर देते हो, ठीक है ना, तो ये आपका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाता है, ठीक है, इस नंबर का। और अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हो तो आपका आंसर क्या आता है, वन, ठीक है। तो ये हमारी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो रहा है इसके अंदर। तो हम यहाँ पर लिखेंगे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी, ठीक है। तो इसके अंदर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी लग रही है। ओके, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना, मैं आपके कमेंट का आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। So thanks for watching, keep supporting, keep loving, keep growing.